नमस्ते बच्चों, मैं स्माइल से विजयलक्ष्मी एक बार फिर आपके सामने उपस्थित हूँ। बच्चों, कल हमने आपको गुणनखंड यानी फैक्टर के बारे में बताया था और उसमें किस प्रकार हम गुणा के द्वारा फैक्टर निकालते हैं यानी गुणनखंड निकालते हैं वह बताया था। आज हम आपको भाग के द्वारा गुणनखंड कैसे पता करते हैं वह बताएँगे। जैसे कि आपको यहाँ संख्या दे रही है इक्कीस, तो इक्कीस में एक का भाग देंगे तो पूरा पूरा भाग चला गया इक्कीस, यानी एक इसका फैक्टर यानी गुणनखंड होगा। फिर हम 21 का भाग दो में करेंगे तो आपको यहाँ दिखाई दे रहा है कि हम जब 21 में भाग दो का देंगे तो इसका 10 उत्तर आने के बाद में एक शेष रह रहा है, यानी कि पूरा पूरा भाग नहीं जा रहा है, तो ये हमारा फैक्टर यानी गुणनखंड नहीं होगा। तीसरा है 21 में तीन का भाग देंगे तो इसमें पूरा पूरा भाग जा रहा है सात बार, तो ये हमारा गुणनखंड यानी फैक्टर होगा। ऐसे ही 21 में चार का भाग देंगे तो इसमें आपका भाग पाँच बार तो जा रहा है लेकिन फिर एक शेष बचेगा, तो ये भी आपका फैक्टर नहीं होगा। ऐसे इक्कीस में सौ छः का करेंगे तो उसमें तीन बार जा रहा है लेकिन शेष तीन बच रहा है। अब जैसे इक्कीस में सात का भाग देंगे तो ये पूरा पूरा तीन आ गया, यानी हमारा उत्तर आ गया पूरा भाग जा रहा है, तो ये हमारा गुणनखंड यानी फैक्टर होगा। तो इसका इक्कीस के आपके गुणनखंड क्या होंगे, एक, तीन, सात और इक्कीस, क्योंकि स्वयं संख्या भी होती है तो इक्कीस। तो इस प्रकार आपको यहाँ पर जैसे प्रश्न दे रखा बत्तीस किस किस का गुणनखंड है, तो आपको इसी तरह बॉक्स यानी बनाकर और इस तरह भाग के द्वारा हल कर कर इसका निकालना है कि किसके गुणनखंड क्या क्या होंगे। एक दूसरा तरीका ये देखो प्रश्न आपको दिखाई दे रहा है, जैसे क्या आठ छप्पन का गुणनखंड है, तो हम इसके भाग के द्वारा पता करेंगे। जैसे आठ का भाग छप्पन में देंगे तो पूरा पूरा भाग जा रहा है, हमारा गुणनखंड होगा। तो हम कैसे लिखेंगे, हाँ आठ छप्पन का गुणनखंड है क्योंकि उसके भाग पूरा पूरा चला जाता है और कुछ भी शेष नहीं बचता, और हमें भागफल क्या प्राप्त हो गया, सात। तो यानी छप्पन का एक और गुणनखंड क्या हुआ, सात भी हो गया। इसी प्रकार यहाँ पे दो प्रश्न है कि क्या पाँच चौबीस का गुणनखंड है और क्या चार साठ का गुणनखंड है, तो आपको इसी के द्वारा इन, दो, इन दोनों प्रश्नों को हल करना है। बच्चों ये ध्यान रखें, अगर गुणनखंड में भाग पूरा पूरा चला जाता है, जैसे इसमें चला गया, इनमें चला गया, जैसे तीन में, तो वह भाग पूरा जाता है तो वह गुणनखंड होता है, नहीं तो वह गुणनखंड नहीं कहलाता जिसमें शेष बचता है। तो आपको मुझे उम्मीद है मैंने जो समझाया है समझ में आया होगा और आप मुझे करके भेजोगे।